Hello everyone, welcome back to my YouTube channel dream with me. तो आप लोग कैसे हो? उम्मीद करूंगी मेरे सारे फ्रेंड बहुत अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो टू वीक हो गया है मैं कोई vlog नहीं दे पाई थी क्योंकि मानसून का जो सीज़न है वो स्टार्ट हो गया है। इसकी वजह से जो वेदर है बहुत ही ख़राब रहता है और मैं थोड़ा बिजी थी, तो इसके लिए मैं vlog मैं नहीं दे पा रही थी। तो आज आ गई हूँ एक vlog लेके। ये है ट्रैवल vlog. ये vlog में आप लोग बहुत कुछ आ, पाओगे। ये vlog में आप लोगों के साथ मैं शेयर करूंगी बहुत ही हेल्पफुल कुछ चीज़ जो आप लोगों के साथ मैं आगे शेयर करूंगी ट्रेन के बारे में और जर्नी के बारे में। तो फिलहाल मैं अभी पैकिंग कर ले रही हूँ। अभी पैकिंग करने के लिए अभी बैठ गई हूँ नौ बजे और मैं और बाबू के लिए थोड़ा बहुत कपड़ा जो है वो मैं पैक कर ले रही हूँ और ये बैग में ही हो जाएगा मेरा पैकिंग। और हम लोग दो दिन के लिए जा रहे हैं घूमने के लिए। अभी बाबू का जो स्कूल है वो उसका समर वेकेशन चल रहा है, तो इसके लिए हम लोग अभी घूमने जा रहे हैं। दो या हार्डली तीन दिन के लिए हम लोग घूमने जा रहे हैं। और इसके लिए देखिए चार पांच सेट मैं ले रही हूँ क्योंकि जो रेनी सीजन है वो स्टार्ट हो गया है, तो जो ड्रेस है वो थोड़ा बहुत एक या दो सेट ज़्यादा लेना पड़ता है बड़ों का और बच्चों का। तो इसके लिए मैं अभी पैकिंग कर ले रही हूँ। और अभी सारा जो दिन है वो बहुत ही ख़राब गया आज, क्योंकि बहुत ही बारिश हो रहा था। आज बाहर भी नहीं जा पाई और नज़दीक का जो दुकान है उससे ही थोड़ा बहुत जो खाने का सामान है वो लेके आई थी। तो ये मैंने फ्लिपकार्ट से लिया था, एक वीक हो गया है और ये मैं लेके जा रही हूँ। ये जीन्स का एक कुर्ती है, ये आप लोग फ्रॉक भी बोल सकते हो। ये बहुत ही अच्छा है, इसको इसको पहन के मैंने रील भी बनाया। और अभी थोड़ा बहुत खाने का जो सामान है वो भी मैंने पैक कर लिया है और ये वाला पर्स भी मैं ले लूँगी और एक स्लिंग बैग मैं ले लूँगी। ऑलमोस्ट मेरा पैकिंग जो है डन हो गया है। ये है नेक्स्ट मॉर्निंग, अभी बज रहा है नौ और हम लोग रवाना हो चुके हैं स्टेशन के लिए। हम लोग जा रहे हैं चालसा स्टेशन में अभी और हम हम लोगों का घर का नज़दीक का जो स्टेशन है वो है चालसा स्टेशन। तो आप लोग को आप लोगों के साथ मैंने आगे ही शेयर किया। जो मॉर्निंग मॉर्निंग व्यू है देखिए कितना सुंदर है आज। और आज जो मॉर्निंग है, मॉर्निंग में थोड़ा सा बारिश हो रहा था। तो जो ट्रेन है उसका टाइम है नाइन फोर्टी फाइव। तो हम लोग ऑनलाइन पे भी टिकट बुक कर सकते थे, बट ये जो ट्रेन है ये खाली रहता है, तो इसके लिए हम लोग प्लेटफॉर्म में आके उसके बाद जो टिकट है वो हम लोगों ने काट किया है। हम लोग जा रहे हैं tourist special Train से। ये ट्रेन में एसी एंड नॉन एसी दोनों ही है। ये ट्रेन का जो जर्नी है बहुत ही कंफर्टेबल है और ये चालसा से 9:45 AM को ये छोड़ देता है। तो प्लेटफॉर्म से हम लोगों ने टिकट कट किया है। तो इसका जो फेयर है ईच पर्सन 55 रुपीज़ करके लगा है। और आप लोग ऑक्सीगो में या बुक आईआरसीटीसी पे ये बुकिंग करोगे तो थोड़ा सा कॉस्टली पड़ेगा। 265 करके इसका जो फेयर है वो आप लोगों को ये देखने को मिलेगा वहाँ पे।
तो टू नंबर जो प्लेटफॉर्म है उसमें दिया था ये वाला ट्रेन, क्योंकि जो एक नंबर जो प्लेटफॉर्म था वो तोड़ फोड़ के रख दिया था, काम हो चल रहा है तो इसकी वजह से हम लोगों का बहुत ही प्रॉब्लम हुआ था उस दिन। हम लोग ये इस तरफ टू प्लेटफॉर्म में आके उसके बाद हम लोग चढ़े थे ट्रेन पे। और ये चालसा स्टेशन पे ये जो ट्रेन है ये ट्वेंटी मिनट्स तक रुका था क्रॉसिंग की वजह से। तो ट्रेन पे चढ़ने के बाद बहुत सारा रील में बनाई, बहुत दिन बाद ट्रेन पे उठी हूँ। इस तरह का जो ट्रेन है वो बहुत ही अच्छा था। तो अभी देखिए मैं थोड़ा सा वीडियो कर रही हूँ आप लोगों के लिए। और इसका जो टॉयलेट है वो भी बहुत ही साफ सुथरा है। एक साइड पे कोमोड है, एक साइड पे इंडियन जो टॉयलेट है वो है। और ट्रेन जो है वो छोड़ दिया है। हम लोग अभी चालसा और नागराकाटा का बीच में हम लोग हैं, नागराकाटा हम लोग जा रहे हैं। जो फर्स्ट स्टेशन है नागराकाटा, बट नागराकाटा में नहीं रुकता है। तो हम लोगों का थोड़ा सा भूख लग गया था तो इसकी वजह से हम लोग थोड़ा सा स्नैक्स खा रहे थे। और देखिए मानसून में जो पहाड़ी जो नदी है इसका देखिए व्यू देखिए कितना पानी है। तो नॉर्थ बंगाल का व्यू तो आप लोगों के साथ क्या शेयर करूँ, आगे भी आप लोगों के साथ शेयर किया था, फिर भी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। देखिए आप लोग, तो मैं मॉर्निंग पे शावर ली थी और पूजा करके उसके बाद आई थी। तो मेरा जो हेयर है वो गीला था, उसके बाद मैं सुखा रही थी हेयर को। और मम्मी घर से लाई थी पराठा और आलू और सोयाबीन का सब्जी। तो ये जो ट्रेन है ये ट्रेन अलीपुर जंक्शन में जो पहुंचने का टाइम है इसका देर वन वन थर्टी है। तो अब आज कितना बजे ये पहुंचेगा वही देखने का चीज़ है। तो देखिए बारिश फिर से स्टार्ट हो गया था और बारिश में हम लोग बहुत ही मज़े से ट्रेन में जा रहे थे। और बीच बीच में जो नदी आ रहा था वो भी देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा था। बहुत सारा रील में बनाई आज। तो देखिए ये है ट्री का प्लांट जो देखिए बारिश की वजह से ये हरा भरा हो गया है एकदम। और हम लोग बहुत रास्ता जो है वो क्रॉस करके आए हैं। और देखिए थोड़ा बहुत अभी जो वेदर है वो इधर क्लियर हो रहा है। और अभी देखिए ये जो चाय का बागान पे जो काम करता है वो तो थोड़ा सा ट्रेन रुका था, तो आप लोगों के साथ मैंने शेयर करने के लिए फिर से मोबाइल जो है वो उठा लिया था, मोबाइल का कैमरा।
तो चलिए अभी थोड़ा सा म्यूजिक के साथ साथ आप लोग सुन लीजिए। वो देखिए पहाड़ दिखाई दे रहा है।
और थोड़ा थोड़ा पहाड़ भी दिखाई दे रहा है। और अभी हम लोग खाने वाले हैं जो हम लोगों ने घर से लाया, ला, हम मम्मी लाया था वो हम लोग अभी खा ली है। और अभी हम लोग पहुंच गए राजा भात खा जो स्टेशन है उसमें। तो अलीपुर का आगे जो स्टेशन है वो है राजा भात खावा स्टेशन। ये स्टेशन पे हर बार जो ट्रेन है बहुत समय ये रुकता है क्योंकि क्रॉसिंग की वजह से। और अभी हम लोग कुछ ही देर बाद ही पहुंच जाएंगे अलीपुर जंक्शन स्टेशन में। तो ये vlog आप लोगों को कैसा लग रहा है आप लोग प्लीज कमेंट करके बताना। और कुछ भी आप लोग इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना।
और ये vlog का जो सेकेंड पार्ट है वो लेके मैं बहुत ही जल्दी आऊंगी। और ये अभी देखिए एकदम ही ये खाली था ट्रेन। अभी हम लोग देखिए हम लोग उतर गए थे ट्रेन से और अभी हम लोग जा रहे हैं मेरा मामा के घर पे। और थोड़ा सा पानी लिया और ठंडा ठंडा पानी, उस दिन बहुत ही गर्मी दे रहा था। तो देखिए ये हम लोग सफारी पे चढ़ गए थे और सफारी चढ़ने के बाद हम लोग जा रहे अभी मामा के घर पे। मामा का घर जो है वो है कामाख्या गुड़ी पे और ये अलीपुर से इसका डिस्टेंस वन आवर लगता है। तो फिर मिलते हो दूसरा ब्लॉग में। Bye bye everyone.